दोस्तो रोज की तरह अनल लिखने ब्लॉक में सबका हादिक स्वागत है सबके मंगल बहुष की खामना के साथ गढ़ों को मेरा साधर नवस्कार सोटूं को मेरा अशिलवा दोस्तो आख के राम्टाईद मानस के उत्तरकांड के संबंद में दोस्तो हमारे राम्टाईद मानस के स्वन करने से पहले दोस्तो हमारे जीवन के लक्षे का उद्देश से होना चाहिए कि मनुष्य में दिवत्तो का उद्देश और धर्ती पर स्वर्ग का आउत्वर्ण व्यक्ति की निर्मान परिवार निर्मान और स्मान निर्मान की भावना को त्यूपति का सुंदर पितिहास राजिना स्वस्त शरीर, स्वस्त मन और स्वस्त समाज की संग्रशना को बल देना मरियादा, संस्कार और आदस्ता के महनुकों का अपने जियून में हमेशा अनुपालन करना और आत्मवत सर्व होते शो बशुदे कुटमबकां की भावना का सर्वे संग्रशना सर्वे संग्रान या सर्वे भद्रान पस्चन तो मां कस्ति दुख भावना तो इन भावों के अन्तागर्ण में विराजमान करने से हमारे अन्तागर्ण में बशुदे कुटमबकां की भावना का समय होता है जिसके प्रणासो आत्मत हम सरव भुदेशो की कल्कना करने में समच्वान होते हैं और राम चाहिर मानास के अध्यान से दोस्तों हमारे जिवन में अन्य प्रकार के जो लिंग भेद हैं जाति भेद हैं बर्ग भेद हैं से उपर उठका सब को बिक्षित और विकाश और उन्नत जिवन की कल्पना करना जैसे राम राज बैठे ते लोका भसिर भेए गई सब्सुपा तो रगु कुल रीत सदा चली आई प्राण जाई पर बचन जाई तो संकल्प शक्तियों की प्राकाश्टा का मानक राम चैद मानस की अनुष्ण करने से हमारे जीवन में अज्ञान रूपी अन्धकार से हमेशा तिरांदल देते वे ज्ञान रूपी प्राकाश्टा सम्चार करना इसी पिर्णा से अविभूद होकर उत्तरकाण में दोस्तों काग उसन्डी जीवन में जिस्वकार के भावों का संचार हुआ और उसका विस्तार से बढ़न हम कर चुके हैं दोस्तों और गरुड जी को जिस्वकार से हुआ एक तुल्शी राजी ने एक पक्षी के श्वरूप में किस्वकार का भगवान का कैसे चिंतन बिराजमान हो जाता है उसकी वास्त्रिक्ता को मानव चेतना तक अव्तिर करने का प्रियास किया है ताकि मानव में चेतना का उदै हो और हम अग्ञान से ग्ञान की प्राप्ति करें तो हमारे जियोन में दोस्तो नियम है धर्म है आचार है उत्तम आचरन है तप है ज्यान है यगी है जब है दान है और भी करुणों प्रकार के जो मानव जियोन जब रुखन हो जाता है तो ऐसे वस्ता में उसको विविन प्रकार की आश्त्रियों की आश्कता हो जाती है शरीर को दोस्त करने के लिए तो यह हमारी ओस्ति के समान हमारे जोन में काम करते हैं तब गरोड़ जी को कागशन जी कहते हैं कि उन्से यह रोग नहीं जाते हैं कि इन्से जो हमेशा अनेक प्रकार के बुराईयों में लगे रहते हैं और जिनको यानि अहंकार हो और दम्ब हो कपट हो मद हो मान हो तो ऐसे लोगों को विविद्वकार की बिमारियों से आशकतो हो जाते हैं जिनको नरुआ या नशूं का रोग कहते हैं तो तुष्णा बड़ा भारी उदर ब्रधी या जलोदर रोग हैं तीन प्रकार के पुत्र मोह धन मोह और मान सम्मान मोह की जो प्रबल उच्छा मालों में होती हैं एक तीजोरी में जिस प्रकार से हम धन संचाई करने का भाव का संचाई करते हैं इस प्रकार हम अपने अंता करने इन भाव को जगाते हैं तो मस्षर और अविवेग दो प्रकार के ज्वर हैं इस प्रकार अनिकों बुरे रोग हमारे कहां तक उनका बॉर्ण करा हैं तो इस प्रकार तो अशाद्य रोग हमारे जिवन में होते हैं वो अशाद्य रोगों को दूर करने की भाव हैं नियम, धर्म, आचार, सहिता, तब, दान, यगि, जब, दान लेकिन और भी करोड़ों अशुदिया हैं जिनके प्रणांसों हमने भुराईयों को दूर करते हैं तो इस प्रकार जगत में समस्त जीव रोगी हैं दोस्तों ए भी दी शकल जीव जग रोगी शोग हरस भाई प्रीत ब्योग की दुख से और भी दुखी हो रहे हैं तो मानस रोग कसुक मैं गाए और मैंने थोड़े से मानस रोग कए हैं ये हैं तो सब को परन्तु इन्हें जान पाए कोई भिरले ही इसके वास्तिव रातों को जान जाते हैं तो जाने ते छीजही कसु पापी नास न भाव ही जन परिता विशाई कुपत्ति पाय अंकुले मनव हिलाए का नर्वा यानि पापियों यानि जो भी इस पकार के प्राणी हैं को जलाने वाले से पापी रोग जान लिए रातने के लिए कुछ सिर्ण अवश्य होजाते हैं परन्तु नास को प्राप्त नहीं होते हैं विशय रूप यानि कुपत्ति पाकर ये मुन्यों के घ्रदय में भी अंकुली धोड़ते हैं कभी-कभी उनके अंतागर में पागी भागों का संतार हो जाता है तब बेतारे साधर मनुस्य तो कोई चीजी नहीं है यदिसी राम-जिन के करपा से उस प्रकार का संयोग बंजाये तो सब रोगल का अंत हो जाता दहा चाहता है ज़कि्धूल रूप न सहीं सब रोग है सभी रोगुँ का अंत कािषय अंत तभी हो सकता है आज हम मर्यादा पुष्पर महमान राम जिन जी के यस का गुर्गान करें उनके वास्तित्ता को राज़ा। और राम कपा नासई सब रोगा जो यही भादी बने संगुर। सद्गुरु बेद बचन विश्वाशास संजम यानव विशाई का आस्तित। और सद्गुरु रूपी जो बैदी के बचन विश्वाशास से अलग हो जाते हैं। यही शैयम यानि दवाओं के खाने से जो परहेज हमको पनना चाये वह परहेज की पराजास था। मर्यादा भुष्वन भगवार नाम जी की भक्ति एक संजनी बूती के स्मान, जड़ी के स्मान, जो की संजनी बूती जब लक्षमेन जी को मेगनान ने शर्व बाणों से प्रहार गया तब उनको शक्ति लगे थी जिसके प्रणाशू, अन्वान जी शुमेर परवत में जाकर वहां से संजनी बूती लाये थे तब लक्षमेन जी जो शेष्णाग के अवतारी थे उनको ज्योंदान पास्टोगा, तो रखुपादी भक्ती संजिवनी मुदी इसलिए खाया कि भगवान की भक्ति जो है, वह संजिवनी बूती के स्मान है, और स्रधा पूर्ण अगर आ अपने दवार के साथ उसको देते हैं, तो वह हमारे लिए मधु बन दाता है, अमर्त का काम करता है, सहत का काम करता है, इस पकार संयोग हो तो मेरा रोग भले ही नस्ट हो जाए, नहीं तो करोडों प्रियत्म से नहीं गाए, एवी जी भले ही सो रोग नसाई का गुष्ण अगर रोग भले ही नस्ट हो जाए, नहीं तो करोडों प्रियत्म से भी नहीं गाए, तो जब कहा है, तो रोगों के बारे में कहा है, दोस्तों रहीमन बहु बेशाज करता है, व्याधिन शाणत स्वाथ, खग मग आरोग बनो हरियनाथ के दाता है, तो परमात्मा की दिन पक्षूंबर या अपार जो कृपा होती है, रहीमन बहु भेशाज करन ब्याधिन साणता है, रहीमन राज ने कहा है कि अन्य प्रकार की हम दुआये करते हैं, लेकिन जो अग्यान रुपी ब्याधिन हमको हमाई जीवन में साधाती है, उसका कोई लेकिन इसी के तर्ण रूप जहीमन बहु भेशाज करन ब्याधिन थोड़र साणता है, खगमनग आरोग बना, खगमनग अन्य प्रकार की पशूपक्षी जो है, जो जिनको कोई देख दे करने वाला नहीं है, यो अपने सामर्थ बढ़ जो जीते हैं, उनका परमात्मा से होता है, क्योंकि वह इस संसार में अन्य प्रकार के भव बंधन के से दूर रहते हैं, जिसके प्रणावसु उनके आश्रह दाता के वाल परमात्मा है, तो हे गुशाई तब गरोड़ जी को बताते हैं, का गुशन जी मन को निरोग हुआ तब जानना काई है, जब भर्द दी रूपी भोक, नित रोज हमारी लगने लगती है, परमात्मा की आशक्ति में हमारा उदय होने लगता है, और विशर्यों की आशारूपी दुरलता हमारी हमेशा के लिए प्रापती है, तो ऐसे भाहों से इस पकार सब रोगों से थोट कर जब मनुशी निर्मल ग्यान र में राम भक्ति चाजाती है, और शिव जी, ब्रह्मा जी, सुगदेव जी, संकादी, नारज जी, आदी ब्रह्म विचार में परमने पुना, जो मुनी है, जो वास्तिपिक प्राकास्ता को जानते हैं, ये पक्षिरा जिन सब का मत है है कि स्री रांज के तरोगरों में प्रे तो कच्वे की पीत पर भले ही बालोग जाने, जो असंबव है, बांज का पुत्र भले ही किसी को मार डाले, ये भी असंबव है, आकास में भले ही अनेकों प्रकार के फोल खिल जाने, ये भी असंबव है, परन्तों स्री हजरी के भिमगो कर, अगर ये चीजां का भी संबव तो अगर परमात्मा के समसे भिम्मग है, जीवशुख न प्रात व कर सकता है। जिकोई भी जीवशुख न प्राति न पर सकता है। मुर्गतर्ष्णा के जन को पिने से बली प्यार बुझ आती हो। और खरगोष के शिर पर बली शीइंग निकल दाती है। यानि अनुवनी चीज़ें भी अगर होनी हो जाती है तो अन्धकार में शूरीकार नास कर दे परंतु सी राम्द के भिमोफा जीव, कभी भी सुख की प्राफ्पिन कर देना। वर्फ से अगर अगनी भी प्रकड हो जाती है, उन्होंने इस प्रकार के तुलनात्व का जन किया है, कुछी आची से ने, सब अनुहनी बाता चाही को जाए, जो असंभव है वो भी संभव हो जाए तो शी राम्भी की भृमक्व को कोई भी शुखः शुक्षी प्रात्य हाम जल को मतने से बली घीपन हो जाएगा, जल को मतने से कभी घीप राक्त नहीं हो सकता है, और बालू को पेलने से कभी तेल की उत्पची नहीं हो सकती है, स्रीहरी के भजन के बेना संशारूपी समुदु से अंपार नहीं हो सकता है, तो इसी स्वरूप में जो है, प्रभु मत्षर को ब्रह्मा कर सकते हैं, उन्हें अभी कहा, ब्रह्मा को मत्षर यानि तुच्च भी बना सकते हैं, ऐसा विजारकर चतुर पुने, सब संदे अंतोतो गत्वा सभी मज्यादा मिलब परमात्मा के आशक्ति में जाते हैं, तो इस प्रकार दोस्तों, पल के प्रसंगी जो बातें थी, तो उसी के आज का पंजांग आज 22 अक्टूबर दोजार चौबीश कार्थिमा के कृष्ण बक्षी की सस्तिति थी, मंगल बार का दि तीस मिनर तक रहेगी, आज सुबह दोस्तों, आज बसका आज बसका ची अलिस मिनर तक परिखी योग का सयोग रहेगा, उसके बाद शिवयोग लग जाएगा और आज़दा नक्षत्र पूरी रात और पूरा दिन संपोन दिन रात रहेगा, आज के सुमोर्त की बात करें त दोस्तों, कि यार बच के अर्चारीस मिनर तक से बार बच के तरीस मिनर तक, और अमर्दकाल आज का दोस्तों, सार बच के तरीस मिनर तक, ब्रह्म मुर्त चार बच के पस्पन मिनर तक से पांस बच का तरीस मिनर तक, राहुकाल आज का दो बसका पस्पन मिनर तक से चार ब इस पकार के आज के शुब मंगल कारी पंचान का स्वरूब है दोस्तों की आज किस पकार का भाव होंगे और मंगल बार की प्रिकृति उग्र होती है और यह दिन हर्मान जी का और मंगल देव को समर्पित माना दाता है प्रतेक कारी में हनमान जी की कृपा से मंगल कारी प्रिणाम प्रात्त पोने के भाव होते हैं मंगल को करने मंगल ही भरने मंगल मैं हनमान जय हुआ हूँ जय हनमान ज्यान गुन शागर जय कपी इस्तिहुं लोग जागर राम दूत अतुलिद बल्लामा अन्यन पूद्र पौण शुकामा नासे रोग हरेश पीरा जवत नियमतर हमद बर्ला जय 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 हनमान उशाएं करपा करोंगो देपनाना तो हनमान जी ने जब सभी लोगों को राम जय ने कहा था कि मतब सभी को मैंने कुछ नकुछ बर्दान दे दिया दिभी स्रम को राजपर दे दिया जो भी मेरे भक्तिते सभी को सबकूर दे दिया तो हनमान जी से कहा कि तुमको तो मैंने कुछ भी नहीं दिया जबकि तुमने आपने जो है हमेशा मेरे सांदिदी मेरे और मेरे बड़े-बड़े काम के और इस पकार के जो मानव रूप मे कोई भी नहीं कहता है। टब حन्वानजी ने कहा कि और उन को तो किवल एक पद बिला है जितनों को भी आज तक ब 대해 है तकुझके मेरे को आपने, आपके दोनों पदो में मेरा मस्तक, मैं अपने सिर को नवाता हूँ, उसका आनन लेता हूँ, तो मेरे को तो दो पद आपने दिये, इससे बड़ा मेरे लिए जीवन में कुछ भी नहीं हो सकते। तो इस प्रकार मंगलबार को दोस्तो हनमान चारिशा का पार्टरना चाहिए और मंगलबार का ब्रतो उप्वाश रखने से जीवन में अने प्रकार के सक्ति के भावों का संदार होता है, मंगलबार प्रह्मचरी का दिन माना जाता है, शक्ति के संचार का यदिन अनमान जी की पूजा अर्चना, अनमान चारिशा पार्टरना, सुंदरकान का पार्टरना, तो इसे ज्यान की ब्रदियोतिय शांति का संचार होता है, अनमान जी की उपास्ना करने से मंगल का अर्थ होता है दोस्तो शुवता, यानि सुचिता य तो मंगल बार के दिन जल्मी जो जातक होते हैं, तततिक बपादार होते हैं, वरोष्य बंद होते हैं और आस्थावान होते हैं तो पावन मंत्र हर्मान जी का है मनुजयं मारुत तुल्य बेगं जितेंद्रिय बुद्धी मतांग बरिष्टम वात आत्मजंग बानरंग यूथंग मुख्यंग स्री राम दूतंग सर्णम प्रपद्दि जहां हनुमान प्रसंद होते हैं भक्तों स तब सुख समर्दी और मनुजय फलों की प्राप्य होते हैं सी राम हर्मान जी की मुडाकात मंगल बार को गई ती इसलिए जेश्ट मंगल बार को हर्मान जी की उपास्ना करने का विदान है अने प्रकाल की समयश्याओं वो कॉस्टूं का जिरान होता है और इस दिन उपवार सखने से सेवा है तरकी होती है और सेवा में तरकी होती है बल शाहस में बढ़ावा मिलता है शाहस बढ़ता है मंगलगरा प्रबलगरा के रूप में मंगलगरा का सास्तु में बड़ा महतु है हनमान चाल जिगा का और सुन्दा चाल का पाड़ करने से सांती का संचार होता है हनमान जी में माला अर्पन करना चाहिए और हनमान जी कुमें और हनमान चाल का पाड़ करके हनमान जी में सिंदूर चड़ा करके और चमेली का तेल और सुबबाओं का संचा होता है और मंगल कार के व्रत के दिन दुस्तों नमग का शिवन नहीं करना चाहिए ताम सिख जी जिजों का भोजन दिक्पल भी नहीं करना चाहिए मेश्व अब व्रुषिक राज्चि के स्वामी मंगल कर लाते हैं हर्मान जी की पुजा उपासना से मंगल दोस्वाप्त होते हैं और अनेव्रगार के बिगड़े हुए काम हमारे बन दा थी हर्मान जी ने पहली बार रामतिन से रिश्य पूप परवतपर्द है ग्रामन के रूप में उन्होंने मुलाकात ही थी और निश्काम भक्ती निश्वार्थ भक्ती फाओं से अपने जियून को और परमात्मा की सक्ति में पूर्ण रूप से समर्पित किया था तो हर्मान को इसलिए दोस्तों प्रमुख देव यानि उनको एक सुपरमेन के रूप में माना जाता है और पावरफुल उनको कहा जाता है और बजरंग वली इश्वार की प्राफिक में समर्पित के जो भाव उनके थे और अपने भक्तीों की साहिता करने में और निपन थे और आज भी दोस्तों हुआ ऐसा हमारे सास्तों में है कि मैं कल्यूग में आउतारी देवता के रूप में माने जाते है तो इस पकार भर्मान जी के जीवन से तो संतोष साधना जो भर्मान जी के अंताकर में किसी पकार के स्वार्थ से रही संतोष साधना का पाप के भाव थी तो मनुष्य को सुधा का अंत नहीं है तो लोग अरो लाखों यानि लगपदी होते हैं करोड़ बना चाहते हैं क्यूंकि वह लाख रुपे पाकर भी संतोष में होते हैं गोदनगस दनबाज दन और अतंडन खान्जवावं संतोष नोशब्दन तोजा है अनि इस पकार के लोग अपेक्ष्याय और महत्पान चाहें बढ़ती वी अपेक्ष्याय और महत्पान का करोड़ पसे पूसा गया कि क्या इतने रुप्पे पाकर वह सुखी है तो वह कहेगा कि रुप्या कहाँ है किसी प्रकार किसे दिन कार रहा हूँ अगर वह करोड़ पती भी होगा और अब पती भी होगा वो यही कहेगा कि में पाप पैसा है तो रुप्या कहाँ है किसी प्रकार में अपने दिन कार रहा हूँ अधिक संपत्य रगने के बाद जो ऐसे व्यक्ति को अभाव बोड होते रहना और अपरिग्रा बिरोधी भाव होते हैं। तो कागुषर नी जी ने गरुरुजी को इन्हे भावों से मर्यादा प्रसुत भगवान रामजी की भक्ति सबसे बढ़कर हैं। और इसका उसके दे और मन पर बुड़ा प्रभाव परता है। अगर हम सब कुछ होते वे उसको मना करते हैं। तो परिट्या करते हैं तो शरीर और मन को अधिक लोग लादशा से बांच कर मनुश्य रखता है। तो जरुवत से अधिक धन संचाई करने लगता है। इसलिए मन को कभी भी तृक्ति नहीं होती है। विश्वास नहीं होता है। शंतोसम परम शुकं की आशकती हमारे अंताकरण में नहीं हो। तो इसलिए मन में विश्वार नहीं होने पर पर्षन यहीं उड़ता है कि शरीर पर इसका कैसे बुरा अशर पड़ता है और चुछ कि मन को संतुष्ट करने की जो लालसा हमारे अंतागर में होती है तो जिसके परेड़ाम स्वावाई के परिश्व करता है यानि फिर भी मतला हुआ है चुछ कि मन की संतुष्ट करने की लालसा में मनुश्य स्वावाई के परिश्व करता रहता है और इस करम में वह अपने शरी को सामर्थ से ज़्यादे बोश डालता है यानि महत्वा करने जैसे जैसे बढ़ती है तो हमारे जीवन में बोश बढ़ता रहता है वही व्यक्ति द्वारा शरीर पर सामर्थ से अत्रिक बोश डे लेकर जो धनका या संपति जो उसने उपार्जित की है अगर वह उससे तृप्त रहता है उसे सुखम, संतोसम की अनभूति करता है और संतोस की साधना करता है। तो तोस संतोस का अर्थ उगाद की दोसों सभी प्रकार के आराम की अवस्ता में अन। यानि कुछ भी हो उसी अवस्ता में सब प्रकार के सुखम की प्राप्ति करना यही संतोस है। सभी प्रकार के आराम की वस्ता को प्राप्ति करना हलंकि संतोर साधना का उद्धेशी यह नहीं है कि कोई आपको किसी प्रकार ठग ले या आपके उपर अत्याचार करें, अभिशाप करें, आप उसे सहल है यह नहीं है अस्तितु की रक्षा के आगे अपने अधिकार या अपने न्याविचित भावना का अत्याग करना किसी भी तरह से उचित नहीं है तो जीवन के सभी शेत्रों में अपने अधिकारों को प्रतिष्टा के लिए मनुषी की सदेव संग्राम करते रहना थाए परिश्रम करना थाए, परिश्रे में ही सिध्यन्ति काल्याण नमनो रथे, नहीं सुपता सिस्याइशी बनोए मुखे म्रगा मनुषी की सदेव संग्राम करते रहना, ये मनुषी की अभिलासा होनी चाहिए लेकिन इस क्रम में कभी भी अति लोब, काम, कुरोद, लोब की बस में होकर अपनी सालिक और मान्सी की सक्तिकों सीर नहीं करना था क्योंकि संतोर भाव का शरण हो जाएगा, अंतो हो जाएगा और क्योंकि हमारे जियोन में संतोर परम सुखों की आशकती परम आशकी है मनुषी अक्सर अपनी सुख भोग के लिए, अपनी महत्वाकंसे के लिए, अपनी आराम के लिए, लोब बृतिकी बस में आकर अने प्रकार के लोब करता है, सब कुछ होने पर भी, अपने सामर्थ से अधिक धनो पार्जन करने क्या, कि प्रियासु में राद दिन दुटा रहता है, इसलिए इसके चलते शरीर और मन के स्तर पर असंत्रन परावता है, अगर हम अपने अंतागर में स्थिर्ता नहीं रखे कि हमाई जून में संकल्प उंके सार इस्तिर्ता का होना निहाद जरूरी है, क्योंकि अगर संकल्प अस्तिर्ता का समंदर सी नहीं होगा, तो हमेशा संतोसम परमशुखुम की अनुभूद निका सकते असंतोसी रहेंगे, तो जो उनके आध्यात्मिक प्रक्रति में हम परम आत्मा को भषते हैं, ज्यान का स्रदन करते हैं, अनेव प्रकार के सुष्टा के कामों को करने के भाव का करते हैं, तो वह हमाई जियों से धिरे देवन का हरास होई लगता है, तो किसी भी दशा में अगर हमने धन हर्जित किया, उसका पूरा भोग करना चाहिए, दान करना चाहिए, और उसको स्दमार्ग में प्रियोग करना चाहिए, और उसी के अनुरोग जो हमने अर्जित किया है, उसमें संदोसम परमशुकों की अनगोचि वने का है, यही बात रामचाईद मनास में, जैसे कि मैंने आज गताया है, दोस्तों, मनुस्य के अंत्रकार में, यान किसी अनिर्प्रकार के भावों का हमको आदर्स्ता के मानुगों का संदार करना चाहिए, मनुस्य में देवेत्य का उदाई, कैसे हो धर्ति पर स्वर्ग बताने के विचारों का संदार करना चाहिए, व्यक्ति, निर्मान, यानि निर्मान, परिवाद निर्मान और समान नि आत्म और सर्व उतेशु वसुदे कुटम्यं के भावना को कैसे अगसित कर सकता है, सर्वे संदुशुरिमा, सर्वे निरावया, सर्वे वर्दान पच्छन मां कर से दुख भाग हुए, तो लिंग वेद जाती वेद, अगर बर्ग वेद से हम जत्का उपर नहीं उठेंगे, तो हमारे लिए दोस्तों ये राम जाइद मानस का मुश्रण करना साल ही नहीं, इसलिए हम अगर बर्यादा पुस्तों बगवान राम जिंके आज़सों का सोण करते हैं, उससे आनन्द की अनभूद होती है, तो हमें अपने जियोन में अने प्रकायल के इस प्रकायल के जो स आमाजिक बुराईयां हैं उनसे अनिशा तिलांजली देने की जर्वत हैं, यही भाग कल के प्रसंग में काभुषर जी ने गरोड़ी को समझाए, तो इसी सम्मन्ध में दोस्तों बिनिश्चित्तं बदामिती न अन्यथा बचामि में भरी नरा भजन थी, ये तो दुस्तर तुरंट थी, यानि मैं आपसे भली बाँची निश्चाई किया हुआ शिद्धान काता हूं, काभुषर जी गरोड़ी से काते हैं, कि मेरे बचन में बिनिश्चित्तं बदामिती न अन्यथा बचान, बचान सिमे, यानि मेरे बचन में अन्यथा मिथ्या नहीं है, कि जो मन अन्यथा शिरियरी का बजन करते हैं, शिरियरी नरणा बजनती, जो भगवान का सुवन करते हैं, भगवान को जपते हैं, वे अत्यांत गुष्तर संशार शागर को सहजी पार कर लेते हैं, उनके लिए बहुत बढ़ा संशार सा शागर हो, समद्र भी हो, और कितने भी इसको बड़े ही निपूरता के साथ और अपने मर्यादा के साथ और आदस्ता के साथ उड़ अपने महताविता के आग्यां के अनुशार कारियों को प्रणित किया। कहो नाद हरी चरित अनुपा व्यार समार स्वामत अनुपा। इसलिए ही नाद मैंने स्री अरिकाप परमचाईचा अपने बुद्धी के अनुशार कहा। जो आपने साथ प्रस्णम से पुछे थे उनका। मैंने पूरा अपने बुद्धी के अंसाज का तर्क वत जो ज्ञान मुझे था जो परमात्मा के दरा प्रप्रदत ज्ञान है कहो नाद हरी चाहित रुपाद। श्री हेनाथ मैंने श्री हरिकार नुखम चाहिच्वापनी बुद्धी के हमसाथ कहा और ब्यास्ष्रमाश्वमतिस अनुपा और कहीं संसेब में यह इसका बड़ा बिस्तार है लेकिन मैंने इसको संसेब में कहा शुति सिद्धान्त यहीं उर्गाई सर्कूं के सत्रुगरुड़ जी कहते हैं वह कि सुत्यों का यहीं सिद्धान्त है बेदों की मर्यादावों की हमारे शास्तों की नीती यहीं कहती है यही उपदेश है इस सिद्धानत हैं कि सब काम भुला कर फोड़कर सी रांदनी का बजन करना का है यानि अपने करवपत पर अविरल रहते हुए परमात्मा का जान मर्यादा बुस्तुम भगवान रांद के स्वरूप में अपने को समत्रित करने के वागु का समचार करें इससे दूसरी और हमारे विमारियों की और कोई दोवाल है यही हमारी सबसे बड़ी औसरी है प्रभु रगुपर्टिताजी शेव हुंकार प्रभु सी रांदनी को छोड़कर और किसका शेवन किया रहा है और हम किसी चीज का भी शेवन ने कर सकते हैं मोई से सट पर मंता जाए जिनका मुझ जैसे यानि जितना नीच बक्सी कववे को मना जाता था दोस्तो तो परमार्दमा ने उनी को अपनाया तो भगवान जो है कहां अवत्रिद होंगे इसके मन में इसके लिए वह अपनी क्रपा बर्शाएंगे यह कोई नहीं जानता है क्यूंकि उनकी लिला अपरमपार है माया का लिला का जितना से कागुषिन ने उनका पुरा बर्णन किया है तो गरोरणजी को एस संसायों का हमेशा के लिए समाप्त करने के लिए ए एक मानव को यानि एक मानवता के सही धर्म का पालन करने के लिए जिसकार से कागुषिन ने गरोरणजी को राम स्वरूब राम रूपी जीवन को राम बाई बनाने के लिए मुझ जैसे मुर्ख पर ममत्यु स्नेफ परमात्मा का है तो मैं बिज्ञान स्वरूप देंग। तो आप विझ्यान रूप हैं. लोब, मो, شोब, यही आपके अंतरागण मेनी है, आपने पूर्ण कवई के रूप में भी अपने जीवन को इतना समयता परमात्माकिन पर के भक्ति मो आशकती बोकार, इसलिए आपको इच्छामर्तिय। और तथा गतिमिली यानि जहां आजनत आते हैं, आपने तो मुझ्पर बडी कर्पा की, अपार दया की जो पर्मात्मा के अंता करंटा का यानि जगत, पूरे जगत का और पूरे ब्रह्म लोग का जो शार्म, संशेप या विष्तार्म जो शार्म जी बताया, उच्वराम कथा जो आपने मुस्ते शुगदेव जी संकार जी और शुगशंकार संभु मन भावन है। शिव जी के मन को विप्रलगने वाली अति कोईत राम कथा पूछी तो सत संगत दुनलब संचारा। तो संचार में भड़ी भर के लिए अगर पूर एक शण भर के लिए अत्वा पर भर के लिए एक बार भी सत्षंग अगर प्रात्रों जाए तो उसरे जीवन का उधार उसी में है। तो मर्यारा पुसर मगवान राम जीन जी को कागुशन जीन को लंबे समय दर सक्षम करने का जो प्रवचन का भागी बनाया। और यही उनकी भक्ती भाओं का और उनके अंताकरण में एक कवे के रूप में जिस पतार के भक्ती भाओं का संचार हुआ। वह दोस्तों आस्तों में अवर्णी है, अकत्नी है। तो इस पकार फुल सिदा जीने मर्यारा पुसर मगवान राम जी की पुर्पाक इस पर हो जाए। इसी का बढ़न बड़े ही सुंदर ढंग से किया है, मार्मिक ढंग से किया है। तो सत्षंग बड़ा दुड़ाप होता है। धरेक व्यक्ति सत्षंग के सानेती कही प्राप्ती नहीं करें। क्यूंकि देख गरोर ने ले हिर्दाई विचार जी। ये गरोर जी अपने हिर्दाई में विचार कर देखे। अपने अंता करण में उन रूप से इन भावों को लाईए विचार करें कि मैं रगवीर भजन दिखा देखा दूँ। यानि मुझे जो पर्मात्मा की आशक्ति प्राप्त होई है। मेरे अंदर जो अभी भी अज्ञान बढ़ा बढ़ा है। उसके लिए क्या मुझे और भी कुछ भगवान की कृपा की जरुवत है। शकुना धमसब भ्हात्य अपावत। यानि पक्षियों में सबसे नीज और सब प्रतार से अपाईचों है। मानाव तो मानाव है, उसके बाद पक्षी है, कशु है, तो पक्षियों में सबसे नीज जाती का पक्षी कवा करता है। और जो अपाईचर करता है। अगर कवा जिएको चूँ आता है, तो वा अपाईचर ममाला था। तो पक्षियों में श्वयं का अगुषर निज करते हैं कि पक्षियों में शक्षे नीज पक्षी में हूँ, सब प्रकार से मैं अपवित्र हूँ, आव माने नहीं पवित्र नहीं हूँ, अर्थार मैं शही ज्ञान का वास्वी ज्ञान के स्वरुप्स का सरजन मुसके मेरे अंदर नहीं है, परन्तो प्रभो मुई कीन बिदित जगपाव, परन्तो ऐसा होने पर भी भूने मुसको ही अपनाया और जगत को पवित्र का निवाला प्रसित्र कर दिया। का खुषण जी जी इसलिए रामसाइद माराश में पात्र के रूप में तुल्सी दाइज ने इस परकार का बढ़न किया है कि मर्यारा पुषण मगवान रामजी की रामजीन ने कैसे कहां जन्म लिया और कहां लोग कल्यान के कारिके और एक अंतिम पायदान में बैठे हु कि मुझे पशु पक्षी और नर लीला करके अलेक मानव चेतना को जगाने का कारिक है तो जगद को पहित करने वाला प्रसिद्द मुझे बना दिया का गुषण का थे यह भगवान की अपरमपार कृपा है उनकी दया है और उनकी सतसाया के अंदर हंधीरें अथ्वा पुर को पुरिध्र कर दिया हमेशा के लिए धन्य के पर दिया हो सो हजार वर्षता जो मैंने कोवे के रूप में उनकी बालेलां को देखा उनकी वड़न को देखा उनके पूरे विश्तार को देखा तो मेरा हिरदैई उसी रूप में जो है मैं गदगद हो गया है गड़ुजी इसलिए पुषात आके आप उन्हें काग का जीवन ही क्यों प्राप्पे किया। और आपके सत्संग में इतना लम्ड यानि सत्संग आके सत्संग में हम माया अज्ञान रूपी अंदकार माया मोह इत्यारी सब बोल आके हैं। और परमात्मा की आशकती सबसे आप पर कैसे हो। तो इन भावों को भागुषण ने पूर रूप से गरदी को समझा कर उनके संदे को ये मानव जीवन के लिए इकलतार की प्रेड़ा हैं दोस्तों। कि भगवान किस पर कैसे कहां और कौन सी दशा में उसकी परिक्षा लेते हैं। उसके ज्यान चक्षों को कोईते हैं। उस पर भगवान का ख्रपा बरस्ती है। और यह बड़ा जुड़लब है। तो पागुसर्णी जैसे नीच जो अपवित्र पक्सी माने जाते थे उनको भी भगवान रामजन ने घृण किया। तो उनके अर्ताकरण में दोस्तों किसी प्रकार के लिंग भेज, जाती भेज, वर्ण भेज, शमाज, यानि कि इससे वह उपर उठके तुशिदाशने इसका रामजन मारस्ता बढ़न को है। आज धन्य में धन्य अती, जदे भी सब बिली ही। नीज जन जान इराम भोही, संत शमागम ही। तो वह कहते हैं कि आज धन्य में धन्य अती, कि यदे भी में सब प्रकार से हीन हूं, नीच हूं। मुझे लोग नीज बानते हैं, सुष्टी में सबसे नीज प्राणी मुझे माना गया है। तो भी आज में परमात्मा का आशिरवाल मुझे प्राप्त हो गया, परमात्मा की भक्ति में मैं धीन हो गया। तो मैं अपने को धन्य शमस्ता हूं। और जिसके परिणाम स्वरूब निज जन जान राम मोही शंत शवाना। और अत्यंत धन्यों जो स्री राम जिने मुझे अपना निज जन जान करके। इसे पकार केवड को उनुने निज जन जाना। एहल्या को उनुने निज जन जाना। और जटाय को उनने निजन माना, और विविशन को उनने निजन माना, जो जो मर्याधा पुषटित्रों भगवान राम जेंग जीवन में इश्पकार के उनके शरण में आई, उनने उनको अपने शंधी में रख करके, निजजन अपना सेवक जानकर अपना सायक जानकर उसको अपने हुर्जाई से लगाया और संत समागम दिया आप से मेरी भेंट कर आई गरुड़ जी पक्षियों के राजा मने जाते हैं उनसे बेंट कर आई तो वह इस बाद के लिए धन्यवाद यानि गरुड़ जी का स्ने उनको प्राप्त हुआ तो परमात्मा की क्रपा का मैं हमेशा के लिए रिनी हूँ और ऐसे नीज़ पक्षि को जिन्होंने अपने शरणांगत रखा तो नाथ जथा मति भासे हूँ राकों ने कचबोई चई सिंदुगर गुनाई को था कि पाओं को तब कहते हैं कि नाथ जथा मति भासे हूँ यह नाथ मैंने अपनी बुद्धी के अंशार जो भी बर्णन किया है मज्यादा पुस्वर मगवान रान के चाहित चित्रुन का कुछ भी मैंने आप से नीचिपा रखा है पुन जो मेरे अंताकर्ण में हिर्दय में मेरा सब कुस था तो सबिस्तार मैंने आपको परमात्मा की आशकती मुझे कैसे प्राप्त हुई मुझे कैसे भक्ति का अशिरबाद हुआ इस पकार से मुझे काक का जिवन बिता करके फिर मुझे मनशी रूप में उसके बाद में अधिशी बला और रगुवीर के चैत्र सिंदु रगुनायक था रगुजीर के चैत्र समुद्र के समान जिनका धीर विशाल समुद्र के समान गहराई जिनके अंताकरण में है क्या उनकी कोई था पा सकता है उनका आधी और अंत कोई नहीं पा सकता है तो ऐसे था की पाव ही कोई उनकी अपाल लिला और उनकी था का अपरम पाल लिला जो है इनका ना आधी है ना अंत है ऐसे परमात्मा को जो ब्रमा अविश्व महेश भी हमेशा जिनके शिवाल रखते हैं ऐसे परमात्मा की क्रपा मेरे उपर भी ये मेरे धन्नी का इस बाद है तो काग्वसंडी जी स्वयंग को धन्य मानते हुए तो और गरोड़ी को भी किसी प्रकार के बिना चिपाव के बिना किसी बात को शुपा करके यानि पुन निस्टा के साथ पुन सुधा के साथ सुधा के भावों के साथ संपुन रामभक्ति का जो रशा श्ыватьvon hello को प्राप्त हुआ था उस भक्ति का उनोंे पुन रुप मेंसे बर्णन किया है और इसी स्वरूप में तब वह कहते हैं कि मैंने अपनी बुद्धी के अंसार, अपनी विवेक के अंसार कुछ भी नहीं चिपा रखा है और स्री रगुनार की त्रहित्र का चैत्र समुद्र की विशाल और गहराई के समान है और उनकी कोई अपाल लिला है अपरमपाल लिला है उसका ना आद है ना अंत है तो दोस्तों हमारे जिवन में परमात्मा का जो आशिदवार होता है वो आशिदवार उनको अगर प्राप्त हो जाता है तो हम इस संसार के अने प्रकार के भावर ज्यादियों से दैहिक दैहिक भातिक तापों से दूर होकर के अपने जिवन को सार्थक बनाने में काम्याब होते हैं और हमारा जिवन गण्य हो दाता है और हम परमात्मा में आसिन हो दाते हैं इस पकार दोस्तों अपने बानी को विराम देते हुए काग भुषणने जी ने जिस पकार से गरुजी को उनके संसाई को अपने ज्ञान गुद्धी और विवेक से तो ज्ञान की पराकाष्टा कुछी होती है फर्मात्मा का दावासिपाद होता है तो भक्ति के भावों का ज कि जाकती है तो हम ब्रह्म में जीनों जाते हैं सबके मंगा दोस्ती कामना के साथ मर्यादा खुष्ण मपवान अंच का आशिवा सभी पना रहे सभी पना रहे सब कुछ रहें प्रसम रहें